पिछले विडियो में हमने sound wave की अलग-अलग properties के बारे में पढ़ा था यहां हम sound wave की एक और property के बारे में बात करेंगे जिसे speed कहते हैं speed वो physical quantity है जो बताती है कि कोई object कितनी तेजी से travel कर सकता है हम सब किसी भी object की speed की general formula को जानते हैं यह क्या होता है? speed दिये गए time में दूरी होती है एक wave पर किसी भी point द्वारा एक unit time में travel किये गए distance को sound wave की speed कहते हैं इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब कि अगर हम एक wave पर कोई भी point लें जैसे कि यह maximum density का point तो इस point द्वारा unit time में travel किया गए distance sound wave की speed होगी SI unit की terms में एक wave पर किसी भी point द्वारा एक second में meters में travel किये गए distance को speed कहते हैं यहाँ एक दूसरा तरीका है जिससे हम sound wave की speed को ढूंड सकते हैं हम sound wave की speed को wave की एक cycle के terms में सोच सकते हैं एक sound wave एक cycle कब पुरा करती है? जब यह maximum compression से minimum refraction पर move करती है और वापस maximum compression पर आ जाती है तो हम कह सकते हैं कि एक cycle पूरी हो गई है तो फिर यह distance क्या है? हम पहले देख चुके हैं कि यह distance और कुछ नहीं लेकिन wavelength lambda है और इस distance को पूरा करने के लिए लगने वाला time, time period T होता है तो हम sound wave की speed को ऐसा कह सकते हैं वेव द्वारा एक cycle की length के बराबर travel किया गया distance ओवर उस distance का पूरा करने के लिए लगने वाला time इसलिए speed V, wavelength lambda over time period T होती है जिहां, यह wavelength over time period होती है क्या आपको याद है कि 1 over T क्या है? हमने हमारे पिछले वीडियो में देखा कि यह frequency new के बराबर होता है अब हम 1 over T को new के साथ replace करते हैं तो हमें V, lambda new के बराबर मिलता है इसे wave equation कहते हैं यह किसी भी तरह के wave के लिए सच है और ना केवल sound wave के लिए जो की एक longitudinal wave है यह wave equation हमें wave की speed, उसकी wavelength और उसकी frequency के बीच का mathematical relationship देती है चलिए इस concept पर आधारित एक आसान example देखते हैं question को ध्यान से पढ़ें चलिए पहले देखते हैं कि हमें क्या दिया गया है हमें sound wave की frequency दी गई है हम कह सकते हैं कि new 220 hertz के बराबर है sound की speed 440 meters per second के बराबर है कोई भी problem को solve करने से पहले हमें ये देखना चाहिए कि सभी units एक जैसे ही है हम देखते हैं कि सभी units ऐसा ही units है हमें wavelength calculate करने के लिए कहा गया है यानि कि हमें lambda calculate करने के लिए कहा गया है हम इस formula को use करेंगे जो और कुछ नहीं लेकिन wave equation है जो हमने अभी देखा V lambda times new के बराबर है values को substitute करने पर हमें ये मिलेगा दोनों sides को 220 से divide करने पर हमें ये equation मिलती है अंत में हमें answer 2 meters मिलता है wavelength के unit को मत भूलियेगा कभी-कभी बारिश के मौसम के दौरान हम पहले बिजली को देखते हैं और फिर गडगड़हाट के वासमें होती है ये घटना हमें क्या बताती है ये हमें बताती है कि light की speed sound की speed से ज्यादा है यहाँ कुछ factors हैं जिस पर sound की speed निरभर होती है उनमें से एक है माध्यम का temperature जब माध्यम का temperature बढ़ जाता है तो speed भी बढ़ जाती है 40 degrees Celsius पर हवा में sound की speed लगबग 355 meters per second है और 20 degrees पर ये लगबग 344 meters per second है दूसरा factor जिस पर ये निरभर करती है वो खुद माध्यम ही है आपको क्या लगता है कि किस case में sound की speed तेज होगी solid में या gas में एक particular temperature में sound की speed gases के मुकाबले solids में ज्यादा होती है जिहाँ अगर माध्यम solid हो तो sound तेजी से travel करेगा क्या आपने supersonic speed ये term के बारे में सुना है क्या आपको पता है कि इसका क्या मतलब है जब किसी भी object की speed sound की speed से ज्यादा बढ़ जाती है तो हम कह सकते हैं कि object supersonic speed पर travel कर रहा है क्या आपने supersonic missiles जैसे कि Brahmos या supersonic aircraft जैसे कि DAS or Rafale के बारे में सुना है जी हाँ ये वो missiles और aircraft है जो हावा में sound की speed से ज्यादा speed के साथ travel करते है